So far हम लोगों ने Play CDN का इस्तिमाल करा था और Tailwind CSS को बड़े अराम से हम लोग इस्तिमाल तो कर पा रहे थे कोई भी दिक्कत हमको ऐसी लग दी थी कि यार यह problematic हो सकता है Tailwind यूज करते हैं वक्त लेकिन Play CDN को production में आप लोग इस्तिमाल नहीं कर सकते Play CDN को development के टाइम पर आप जरूर इस्तिमाल कर सकते हो आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगा कि Tailwind CSS को आप क्यों इस्तिमाल करते हैं कि बहुत सारे सवाल आप लोगों के दिमाग में हो सकते हैं जैसे कि क्यों Tailwind को इस्तिमाल करें जब हम inline CSS लिख सकते हैं एक और सवाल जो आप लोगों के दिमाग में होगा वो यह होगा कि क्या यह बहुत जादा mess create नहीं करतेगा अगर हम एक ही element में इतनी सारी classes add करें तो फिर उसके बाद इतनी सारी classes औरे Tailwind CSS के अंदर क्या इतनी सारी classes अगर हम लोग इस्तिमाल करेंगे तो क्या problem नहीं होगी क्या इतनी सारी classes को अगर हम browser पे ship करेंगे तो browser में जो ship किया जा रहा है production bundle उसका size बहुत जादा तो नहीं बढ़ जाएगा ऐसा बिलकुल भी नहीं होगा हर चीज का solution होता है Tailwind CSS के पास आज के इस वीडियो में आपको detail में बताता हूँ और आपको production setup भी बताऊंगा कि अगर आप एक serious project को deploy कर रहे हैं और आप लोग इस्तेमाल करना चाहते है Tailwind CSS को तो किस तरह से आप लोग को अपनी strategy बनानी चाहिए कि अगर आप लोग प्ले से इडियों के इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो वो क्या स्टेप्स होंगी जो कि आप लोग फॉलो करेंगे इन सब चीजों के बारे बात करूंगा तो सबसे पहले तो Tailwind CSS को यूज करने का पहला फाइदा यह है कि आप लोग बार-बार classes को reinvent नहीं करते हैं और इस चीज का मतलब मैं आप लोग को यहां पर बताता हूं क्या है देखो या जब भी आप लोग एक traditional CSS की सायता से website बनाते हो तब होता क्या है कि आप लोग CSS के अंदर classes के नाम जो है add करते हो और वो classes अपकी HTML में भी यूज करते हो इस तरह की काम आप लोग करोगे तो एक सबसे बड़ी चीज जो है वो है आप लोग को सोचना पड़ेगा इस class को क्या नाम दू क्या इस class को मैं reuse करूं या ना करूं और अगर आप किसी class को reuse कर रहे हैं तो कब चेंज करके क्या चीज बिगड़े ही आपको नहीं मालूम होता है यह और CSS doesn't grow with your HTML design अगर आप लोग टेल्मेंट CSS यूज करते हो तो आप लोग utility first designs यो है जो classes है आपकी वो इस्तेमाल करते हो और जब आप utility first approach के साथ जाते हो तो एक सबसे बड़ा फाइदा यह होता है कि आ आपके components independent हो जाते है जो navbar आपने टेल्मेंट CSS से एक page में बनाया है उसका दूसरे page के navbar से कोई मतलब नहीं रहता है अगर आप लोग utility classes यूज करे हो आप लोग एक particular navbar की utility class change करके या फिर अगर आप लोग header footer में same scheme रख रहे हो अगर आप अपनी CSS वाली HTML लिखते हो यान और यह हो जाती है frustrating चीज तो यह चीज नहीं होती है टेल्में CSS में when you make a change no risk of breaking existing templates यानि कि existing templates को खराब करने का risk जो है काफी हद तक minimize हो जाता है मालो मैं एक HTML लिख रहा हूँ मैंने एक class डाली अपनी sidebar में और दूसरी class मैंने जाली अपने about page के एक right side के छोटे से sidebar में और दोनों करा मैंने sidebar रख दिया दोनों का background red है मैं चाहता हूँ कि मैं एक sidebar को green एक sidebar को red रखूं तो मुझे एक दूसरी class डालनी पड़ेगी है अपने दूसरे वाले sidebar में you got the point utility first approach से यह होता है कि आप सिफ classes change करके component को change होता हुआ देखते हो और यह काफी अच्छा experience होता ह जब आप development कर रहे हो तो if you try to build the site from the last video using pure CSS you will get a lot of questions के answers अब कुल मिलाके मैं आपर क्या कहना चाहता हूँ मैं यह कह रहा हूँ कि यार हमने last video में एक website बनाई थी एक landing page बनाए था मैं चाहता हूँ कि आप वो landing page खुद से बना कर देखो मैं चाहता हूँ आप वो landing page बना कर दे नहीं है आप लोगों काफी हद तक यह चीज़ पता चलेगी तो आप लोग एक बड़ ट्राय जरूर करना pure CSS से classes डाल कर HTML tags में CSS डाल कर आपको आपके कई सवालों को जबाब मिल जाएंगे अभी आपर कुछ सवाल चुकी आपके दिमाग में शाय से आयोंगे और आने भी च पेज में तो क्या यह फिलेक्स बोक्स की जो classes हैं यह सारी आपके production bundle में ship की जाएंगी तो यह सारी की सारी चीज़े मैं आपको बताता हूं सबसे पहले यह आपकी side का slow नहीं करेगा क्योंकि आज की तारिक में अगर आपने production setup सई से कर ले हैं तो सिर्फ वो classes ship करी जाएंग ब्राउजर पे, client के ब्राउजर पे सिर्फ वो classes भीजी जाएंगी जिनका actual में page में इस्तिमाल किया गया है और तो और अगर आप लोग जावा स्क्रिप्ट में इस्तिमाल कर रहे हैं कुछ classes का तो वो भी जो है यह देख लेगा और उनको भी add कर लेगा तो आपके production bundle का size का increase होगा unnecessarily, बहुत ज़्यादा margin से इसका जवाब में नहीं, जो classes आपने use करीएं, वो classes आपके client को ship की जाएंगी जिसका मतलब कि यह है कि अब आपको tension लेने की आपर ज़रूरत नहीं है कि इतना बड़ा production bundle मेरा ना हो जाए कि मेरी जो side device low हो जाए, tailwind CSS use करने के चकर भी नह अब what about responsiveness, बहुत सारे सवाल पूछते हैं लोग की responsiveness क्या रहेगी मेरी site में, क्या मेरी site responsive रहेगी, तो higher tailwind के अंदर breakpoints दिये गए हैं, आप लोग particular breakpoint पर CSS change कर सकते हैं, और यह कैसे करना है, यह मैं आप लोग को बताऊँगा, किस तरह से आप अलग-अलग classes, अलग-अलग devices के लिए add कर सकते हो, same element में, यह मैं आप लोग को बताऊँगा, तो यह सब देखेंगे, आने वाले videos में, और इसके बाद एक और सवाल जो बहुत साए लोग पूछते हैं, वो यह पूछते हैं, क्या यह same नहीं हो गया, क्या यह वही बात नहीं हो गई, क्या हम लोग inline CSS लिख ले, inline CSS भी तो लिख सकते हैं, यह classes add करने का क्या game खेला जा रहा है, तो classes add करने का game inline CSS की game से totally different है, let me tell you, जब आप Tailwind CSS की utility first classes use करते हैं, तो यह utility classes design करी गई हैं, अच्छी websites बनाने के लिए, अगर MX2 आप लोग डालते हो, और MX4 डालते हो, तो यह जो difference है, sizing में margin की, काफी चीजों को, काफी factors को मदे नजर रखते हुए लिया गया है, उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें, अलग-अलग devices में, आपकी अलग-अलग utility first classes अगर आप लोग add करते हैं, तो जो breakpoints हैं, वो काफी सोच समझ के बनाए गए हैं, और यह जो utility first classes ने design की गई है, यह आपके overall design को बहुत दा consistent रखने वाली है, अब अगर आप लोग use करते हो inline CSS, तो हो सकता है, आप एक जगा 144 pixels डाल दो, एक जगा 132 pixels डाल दो, फिर उसी के साथ साथ inline CSS को type करने का paint, सिर्फ वही समझ सकता है, जो की inline CSS में style tag डाले उसके बाद, उसमें styles को add करे, और उसकी intelligence, let us say, आपको उसकी intelligence भी मिल जाती है, अगर तो कौन सी value, कौन सी units किस तरह से use करनी है, बड़ी-बड़ी CSS की properties, जो की tailwind की classes में काफी छोटी करके, एक class बना दी गई है, वो सारे के सारी जो lab है, tailwind CSS का, वो आप लोग नहीं उठा पाएंगे, तो यहाँ पर अगर आप लो को जबाब मिल जाएगा, ठीक है, तो यह हो गया, why use tailwind CSS, और भी बहुत सारे reasons, tailwind CSS को use करने के, और वो आप लोगों को throughout the course मिल जाएगे, बड़ यह मुख्य कारणा थे, हम लोग tailwind CSS क्यों use करें, ठीक है, अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल जो कि आप में से कई लो, मुझे नहीं पता है, कैसे भी करके, इस moment को capture करो, क्योंकि यहाँ पर मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, optimal तरीका tailwind CSS को use करने का, ठीक है, अभी दग हमने play CDN का इस्तेमाल किया था, और development के लिए play CDN बहुत कमाल की चीज है, और मज़ा आ जाता है, आप लोग simply add कर स CSS project को setup करने के लिए, सबसे पहले एक directory के अंदर जाना है, आपको npm init minus y लिखना है, यह क्या करेगा, initialize कर देगा उस directory को as a node.js project, अब इसके बाद आपको npm install minus d, यह सारे के सारे packages install करने, tailwind css post css auto prefixer, और उसके बाद weed जो कि हमें एक server start करने में मदद करेगा, यह सारे packages install करन है, इसके बाद आपको npx tailwind css in 8-p, यह command run करना है, और इससे आपकी tailwind css की configuration file generate हो जाएगी, फिर आपको एक input.css file बनानी है, और उसमें यह तीन entries add करनी है, यह पूरा add the rate से लेके, sami column तक नीचे वाले आपको पूरा का पूरा copy करना है, इसके बाद आपको tailwind की जो config file हमा इसके बाद आपको npm run start command चला देना है, यह सारे के सारी चीज़े मैं आप लोगों को बताऊंगा देखकर, लेकर अभी के लिए आप क्या करो, इस page का screenshot जरूर ले लो यार, क्योंकि अगर आपने इस page का screenshot नहीं लिया है, तो future में आपको जरूर काम आने वाला है, जब आप दिखा रहा हूँ, उन step से, जो कि मैंने आप लोग को अभी बताई थी, मैं क्या करूँगा, इस folder को VS Code में खोल लूँगा, और इस folder को VS Code में खोलने के बाद, मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो एक index.html बनाऊंगा, ठीक है, और index.html बनाने के बाद, ये मानलो मैं अपन tailwind CSS project, जो है setup करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं आप लोग को बताता हूँ, जल्दी से क्या क्या करना है, आपको सबसे पहले तो क्या करना है, npm init-viron करना, इससे क्या होगा, कि आपका जो package.json है, वो generate हो जाएगी, ठीक है, तो यार एक बार आपकी package.json यहाँ पर generate हो ज install करने के, वो मैं आप लोग को दे देता हूँ, और यहाँ पर देखो, npm install-d, tailwind CSS, post CSS, auto prefixer, और wheat, अब यह मैं कहां से लाया, अब जो tailwind की website है, उसमें अगर आप लोग सेट अप वाले section में जाओगे, तो वहाँ पर आप लोग को मिल जाएंगी, तो get started में जाओ, और उसक tailwind CSS की, कौन फाइल जनरेट करनी है, और post CSS की कौन फाइल जनरेट करनी है, तो यह दोनों फाइल जनरेट हो गई, इसके बाद content में, मैं star लगा दूँग, जैसे मैं आप लोग को बताया था, ठीक है, मतलब कि सारी की सारी files में, tailwind CSS की classes, यूज करना चाहता हूँ, इसके बा मैंने save कर दिया, और save करने के बाद मैं क्या करूँगा, अपना यह जो मेरा package.json है, इसके अंदर, एक start script लगाँगा, और जो मेरा npm run start है, वो wheat को start कर देगा, तो मैं npm run start जैसे ही करूँगा, आप लोग देखो, यहाँ पर एक localhost 3000 पर यहाँ पर यह जनरेट हो गया, मैं मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ यहाँ ठीक है, मैं क्या करूँगा, अपने index.html के अंदर एक div बनाऊँगा, और मैं यहाँ पर लिखूँगा, और इसके बाद मैं lorem23 लिखूँगा, और इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा, div.bgpurple900, और यहाँ पर लिखूँ यह आपने देख लिया अभी, और यह काम भी कर रही है, मस्त काम कर रही है एकदम, ठीक है, मैं text white भी लगा देता हूँ यहाँ पर, ताकि आप लोगो दिखा दूँ, कि यह काम कर रहा है सब कुछ हमारा मस्त एकदम, ठीक है, बढ़ यह चल रहा है सब, देखो white हो गया text, अब यह चीज देखो यहाँ पर, कमाल देखो, mx2 भी लग गया इस पर, मैं right click करके inspect करूँगा, ठीक है, right click करके मैं क्या करूँगा, inspect करूँगा, और right click करके inspect करने के बाद, मैं जैसे ही इसकी css में जाओगा, input.css में, यह देखो input.css के अंदर सिर्फ वो files हैं, sorry, सिर् में मिली, क्योंकि mx2 मैं यूज करी है, the moment मैं आपर mx3 यूज कर लो, मैं यहाँ पर mx3 यूज करी है, तो dynamically यह input.css जो है, post css की सायता से, इसमें change हो जाएगी है, और मुझे mx3 यहाँ पर मिल जाएगा, देख रहो आप लोग यहाँ पर, सिर्फ वो classes add हो रही हैं, जो क ने ले रही होगा, so I hope कि आप लोगों मजा आ रहा है, आने वाले वीडियो में और concepts को explore करेंगे, tailwind css के, अभी के लिए इस वीडियो में इतना है guys, thank you so much guys for watching this video, and I will see you next time.